आपका एक नए वीडियो में स्वागत है आज मैं आपको बहुत ही इंट्रेस्टिंग चीज दिखाने जा रही हूं और आपको पता ही है मैं अपनी सुस्राल आई हुई हूं और ये मेरे देवर का बेटा है अमन तो आज हम लोग भट्टा पे आए है तो ये हमारा भट्टा है और जो आपके घर में इंटें लगती है वह यहां बनाई जाती है तो वह कैसे कैसे बनती है तो सारा वीडियो आज मैं आपको दिखाऊंगी और ये अमन बताएंगे सारा प्रोसीजर तो चलिए आगे चलते हैं पहले आपको दिखाती हूं फ इसमें लगाई जाती है जो कच्छी नूज़ इसने क्या दूआ निकलता है इसमें च्चीन पाइने लगाई जाती है कच्छी इंट हो ती अपनी वो इसके अंदर लगाई जाती है अच्छा आई देखते हैं करें कि अब हम लोग अंदर आ चुके हैं ये यह इस पैस है यह यहां पर जो इंट अपनी कच्छी रेती है तो वो इस स्पैसे में रखी जाती है अच्छा, इसका फिर प्रोसीजर यह है कि फिर एसमें मतलब आग पड़ती है, आग पड़के तब पिर यह मतलब इट पक्की बनती है, तो आपी यही बाइब पड़के जब इड़ कची लग जाएगी इधर उपर तक लगती है कची इंट वहां तक, यह बाउंडरी है, उद आइंट और कच्छी का भी प्रॉसीजर बताएंगे कि कच्छी काईंट कैसे बनती है, मिट्टी और बगेरा कौन से उसनब उसने रखा जाता है, उस सारा कोछ अगे बन आगे बताएंगे तो देखते हैं बहुत लोगों को यह पता नहीं होता है, कैसे इंट बनती है तो इसमें क्या अच्छा मतलब लागत तो काफी आ जाती एक डिड़ करोड से ऊपर का रहता है पूरा प्रोसेजर बहुत लंबा है यह इंट अपनी पक्के यह ऐसी हो जाती है लगाते कची इंट है इसमें यहां से लेकर वहां तक पर यह इंट पक्के मतलब ऐसी निकला थी यह इस तरह कह से लगाते है पहले कची इंट लगती है फिर आग पढ़के आग पूरे में जलती रहती है तेंपरेचर आइड आखि अटिय जाती आपनी क्या नहां में तोड़ी पीली टाइप की मट्टी रहती है वह यूज़ करते हैं। जद अथर। इस पर इस इंगतें लगा ही जाती है। और यह जो हूल है इधर से दूआ पास होता है। यह सारे पूरे वट्टे के । चार तरफ होल इनसे दुआ पास होके वो चिमनी से निकलता है फ़र दुआ अब आपको आगे चल के दिखाते हैं कि मिट्टी कैसे बन के तैयार होके फ्रोस्ट में मतलब बनती है कच्छी इंट यह पूरे चट और अलग अलग टाइप की इंट है कुछ पीला है खंजड है और अबल बोलते यह प्रोप कॉरेटी वाली को अबल गोलते हैं और यह लेवर है उनके छोटे-छोटे सी रहने के लिए बनवा देते हैं यह सब अपनी लेवर हैं बाहर से आती है कुछ शत्यसगड से कुछ बहारी है कुछ लोकल के भी है अब यह सब कुछ लेकर आते हैं अपना पूरा य यह बनाने के लिए यह तो उखेरी लोग यूज करते इसको बनाने के लिए कुछ ? यह मतरब है काची मृटी ड़वाते हैं इसको आपने आट गूते हैं उसकी तरह ए इसको बनाने लेए। ये मतरफ का ची मत्ति डल वाते हैं हैं आप अपटाइगे कैसे बंते अफित में आि हैं अपर लागए एक दिन याना ने एक देन मैं बैबार देंपस्टाव सेल्ग ज़िएं भाद एक दिन ब्रक्रशो ज़िए बैब भीडिन हो गजते हैं जल्दी सुख जाती है भी! दोन शक्राब हो जाता है। यह नहीं उसे ओक90,000 नाख हुखता हूब का इन्याओ एक 17,14 जरी नुकसान होता है जहाता है 9,20 2,20 लाख रुपय का एकडम से हो जयाता है तो नुकसान ही वे हुआते हैं 집नाड़ında पूंदेपा है कि बदए इसको और फोड़े भिए जबाद मालिक अब यह इपनी होगई उम्मिधारीआ खत्म अभी अपनी होगी खराब हो जाए गल जाए अब नुकसान अपना हो जाए अगर ये एक बार बना के तैयार कर देते हैं फिर उसके बाद इनकी जंजट खतम अपनी सुरू हो जाती है तो अभी फॉर्मा के बाहर चाहि जी यहां पॉर्ए पर अबा इनकी मालक घो जाती है सांचे से बाहर हो गई पर अपनी होगे और जब तक जब तक जब तक हैं अभिल्वफे नहीं पॉछे ताब तक नहीं पात है तब पर दोवारा पैसा उतना ही देना पड़ेगा अब इन्हों ने तैयार कर दी अभी अपना हो गया जब तक बट्टे में नहीं पहुंचेगी तब तक पर जब बट्टे के अंदर पहुंचेगे फिर अपन सेफ हैं फिर नहीं नुकसान होगा इसकी और वीडियो नाना था यह वाली खराब हो गया अपना नुकसान हो गया तरह के सफूने मालिक का नुकसान हो गया मालिक अपने जाने यह 2000 इंट पर यह है सांचा दिखा हो ने कि गया है सांचा घृज के फड़ी में पडाए यह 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 सायड को पूरा एंट अपनी लगी है केतने अच्छे उससे बनाते हैं डिजैन से आ पर फ्लीजों क और यह यह नंटिए इंट टाने पर चना प्लीजान से आ यह आप उसक्टू इ यह प्र रहता है यह अक्षर वाला रहता है यह लगाए जाता है यह पूरी सब इंट मिलती है यहां रेत से क्या सो थोड़ी बहुर नमी टैप के रहे जाती है यह भी पढ़ता है रहे तो आप टी जो पखड़ लेता है न साचा तो इसी से छूटती है वह इससे तो चलती है आप अब दिखायता भी अब हलो अब डालो अब च्पक नहीं जाएगा अब यह अब ना तालाव है इसमें अब करते हैं मचली पालाव है हम थोड़ी बहुत डलवा देते हैं मचली वगएरा यह लोग भी बाहर से आए यह लोग भी थोड़ा अपना यूज करते रहते हैं हम लोग तो कोई खाती पीते ही नहीं है तो अपना तो कोई कांप फुली वेजिटेरियन है अच्छा है काफी इस पेस है देखो बड़ा है क काफी कि यहांसे लेके वहाँ तक पूरा है वह टक पूरा overlapping तक और दर वह तक है कि काफी बड़ा चालाव है कि फीजिट फीय इसाड है अपने हैं करीव एक अजार बिग के करीब ऊपने थे यहांसले के वह पूरा किमिनी वह दक अधर से लेकिजिए और शीक पजश बढ बाघ में बना हुआ है वह भी दिखाएंगे आपको आम का बाग हुए पूरा आम के वह ऌर भी और भी उसमें पेड रोप प्राउट हे थैं हैं विक्स है मतलब थोड़ा बहुत ज्यादा थे पेड़ दार无 जăm मैंने तिन पर पढ़ जाती है और रुपए अपने पर पढ़ जाते हैं मैंने डबल करनी पढ़ती है अब इसकी रिकोर्टिंग बना लोगी है तो दिल्कुल पारी है यह वाली सही है वह वाली पहले पाती थी तो उठानी पाई क्योंकि गीली मिट्टी थी इस वजए से तब तक बरसात हो गई बरसात की वजए से फिर यह बिल्कुल खराब यह देखो यह पूरा यह जो अक्षर रहते हैं पर लिखे हुए रहते हैं वो सब खराब हो जाते हैं अभी क्या ना में नुकसान पांच है लाग हींट मतलब खराब हो गई कच्ची और अगर यह पक के तैयार हो जाती तो 20-25 लाग की हो जाती नुकसान हो गया एक तरीके से 20-25 लाग का कि अपनी सब मतलब बाहर से आई हुए लोग है आज इनकी काम है काम का पंद्रमा देने तो आज के दिने ना खर्शी में लेगी तो आई हैं हमारी यह सर्सों का खेथ है यह अभी हरी सर्सों है अपना ही है हरी सर्सों का है फिर यह सूक के फिर इसमें से निकलता है दाना देखो यह यह बड़ा हो जाएगा फिर इसमें से आज कि दाना निकलता है यह निकल रहा है अभी हरा है इस वज़े से यह जब फिर यह सूक जाएगी तो फिर यह इच जो जाएगा बलेक में यह बहुत है पूरे अपने खेश एओ यह देखो यह इस यह ज़िए यह फसल कि आज गेंह की फसल है अभी इन धिनों में ओती है नवंबर नंवन बंबर तक वह नहीं की चालू हो जाती है और और लिए अपरेल से पहले पहले कर लेकर नेती है पूरा यह उस सर्षा है ठोड़े आलू बख़ते हैं, अलू की भी दे सकता हैं, ना अलू की भी दखायेंगैं थोड़ी स्याक लाइन थी जर्टा now remains अफ़ी खेतों में अपने छीयों सदी सदी, ऐता क्या है ऊपनीर के सफ़िए के नौपी करना कोफी पर खेख्यों अब आगी अपनी आगी टैंदीए, जखेख्यb audio ep47 आधी आधी पर फिर्फ देथे कि मतलब अपनी ये रहती है आधी जुदों माझने फिर्फ भूरी है, एक भी होगी होुदшियाय ने करा स्कूर एकिन करते हैं आधे-आधे सस्पेन हे देदे हैUS आधे को गाउन इस लोगों के पाउ पास खेती में है तुम लोगों को दे देते हैं बोलते हैं एब बहुते हैं तुम लोग भी अपनी खेती करो जागी शेह नहीं कि यह है जादा तर अपने देजि रखी आ हम यह दो ड़े श्व . एब अब यह आपको दिखाएं यह है चकुरी यह है कि चकुरी की खिती जिस से हम क्याफाइन मतर्लों कहषा उती है भो इसमे निकलती है यहां से लेकि बहुत तक पूरा चकुरी का यह खित है बहुंत लाश्ट में जो पेड्ड देख रही है यह जो चोटे चोटे से जो पेड़ है यह सारे चकुरी के यह पेड़ है, यह लग रहे हैं, फालक जयसे लेकिन हैं, जाए चकुरी के, यह थोड़ी सई खेटी है, इसमें थोड़ी पैसे बगेरा भी ज्यादा मिल जाते हैं, इसमें करीब 40-50 अजार रूपय का एक बीगे मे करीब ये कर रखे हैं पचास सौ भीगा की करीब हाँ कॉफी बेंस बनती है हाँ होई कॉफी बीन्स वगएरा हाँ कि सर्सों बगएरा ये पूरे सारा वहां तक पूरा जहां तक देखो सारे अपने ही अपने कहिते हैं है अगला ब्रकट का पेड़ा ये वह बहुत हेवी पेड रहता है नी के निकलते ही और जमीन में भी उन्दश जय निकलती है और या वफा तेदें अब जमीन पहुंच कही है कि ये काफी पराना ब्रकट का पीड़ है पूरा करीब होगा दो तिन सो साल पर आना यह आलू का अपना करवा दिया है यह यह खेत आलू का है यह आलू का है यह देख आलू ऐसे होते हैं यह पेड़ होता है और इसके जमीन के अंदर होते हैं यह जमीन के अंदर तो यह कितने टाइम में हो जाते हैं यह करीब तीन महीने ले लेते हैं, तीन से साड़े तीन महीने, इस टैम बाली जितनी भी खेती है वो तीन चार महीने में तैयार हो जाती है, सबसे ज्यादा टैम चकोरी लेती है, चार से ऊपर महीने ले लेती है, छे महीने तक भी पहुंच जाती है, कम से कम तो गाइस वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजेगा और जिन लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही वीडियो देखने के लिए और हाँ बैल आइकन जरूर प्रेस करें मेरे नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए तो मिलते हैं अब ऐसे ही किसी अच्छे वीडियो के साथ लेक्स्ट वीडियो में तिल देन टेक केर बाई बाई